अशोक जी मेरे पास छः अपॉइंटमेंट लेटर रखे हैं अलग अलग विभाग के, जैसे रेलवे का है, मेरा एक्चुअली फर्स्ट अपॉइंटमेंट जो हुआ था असिस्टेंट ड्राइवर रेलवे के लिए हुआ था। अगर हम नौकरी करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा और मैं बिजनेस करूंगा तो मुझे उससे क्या मिलेगा। तो हमने सोचा क्यों ना एक बिजनेस, मतलब हम बिजनेस किया जाए। बाबा साहब के आशीर्वाद से और हम सबके मेहनत से मैंने उसको अप्लाई किया। तपाक की बात ये रही कि 2017 में Marshal enterprise proprietor R K Singh India top किया। कि मुश्किल अशोक जी कोई चीज़ ऐसी नहीं है अगर प्रयास और हौसला बुलंद हो। मेरा कंपटीशन जो था वो एल एन टी और टाटा कंपनी से था और मैं वहाँ पर तीनों जो टेंडर थे मेरे लोएस्ट आए और मेरे वो तीनों के तीनों टेंडर मेरे कंप्लीट हो गए। जहाँ बिरादरी की बात करें, बहुत अधिकारी जो हमारी बिरादरी छिपा लेते हैं, लेकिन पता उनकी बिरादरी कब खुली? जब डिमोशन हुआ तब बाबा साहब ढूंढते घूम रहे हैं कि सब बाबा साहब की किताब निकाल लो, संविधान निकाल लो।
कई लोगों की भ्रांति होती है कि आप बिजनेसमैन हैं और आप अपनी जातीय पहचान के साथ हैं, अपनी अस्मिता के साथ हैं समाज के सामने, तो फिर आप बिजनेस नहीं कर सकते हैं, आपको लोग सपोर्ट नहीं करेंगे, आपसे लोग सामान नहीं खरीदेंगे। ये कितनी सच्चाई है? क्या आप जो काम कर रहे हैं लोग आपसे वाकिफ़ हैं कि आर के सिंह कौन है, उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि क्या है?
अशोक जी देखिए, अगर कोई ये कहे कि हमारी बिरादरी या जाति पता लगने से हमारा काम नहीं होगा, दिस आर रॉन्ग, ये बिल्कुल गलत है। आप बढ़िया क्वालिटी बनाइए, आप मार्केट में जाइए, टेंडर में कहाँ लिखा है कि सरू कास्ट का टेंडर नहीं भर सकता। इस दुनिया में जहाँ अनुसूचित जाति की बात करें, पूरे दुनिया में अनुसूचित जाति से ईमानदार आदमी आपको कहीं नहीं मिलेगा। पिछले साल मेरा सेवेंटी फाइव करोड़ था, उससे लास्ट जो आप गया उसमें हमारा सिक्सटी नाइन करोड़ रह गया।
जय भीम। मैंने आप लोगों से वादा किया था कि अप्रैल के महीने में, बाबा साहब अम्बेडकर की जयंती के महीने में मैं आप लोगों से सक्सेस स्टोरीज शेयर करूंगा। मैं उन कहानियों को, उन किस्सों को, उन सफल लोगों को आपसे, आपके सामने लेके आऊँगा, आपसे परिचय कराऊंगा जो बाबा साहब की बदौलत आज उन्होंने एक मकाम हासिल किया है और अपने बलबूते पे आगे बढ़े हैं बिना किसी रिजर्वेशन का सहारा लिए। और उन्होंने साबित किया है कि मौके अगर मिलें और वो, वो सबके साथ कम्पीट करते हुए जीवन में सफल हो सकते हैं। मैं अशोक दास हूँ, मैं हूँ बुलंदशहर में, और मैं जिस शख्स के साथ आज बैठा हूँ और जिस शख्स से आप लोगों का परिचय कराने जा रहा हूँ उनका नाम है आर के सिंह। और आर के सिंह जी सालाना तकरीबन 70 करोड़ रुपए का टर्नओवर है उनका। मैन्युफैक्चरिंग सेक्शन में है और ट्रांसफार्मर का मैन्युफैक्चर करते हैं और मार्शल नाम से उनका ब्रांड है। सर बहुत धन्यवाद आपको।
सर पहले तो मेरा आपके लिए जय भीम अशोक जी, और आप आए बुलंदशहर में, इसके लिए हार्दिक स्वागत करता हूं मैं आपका।
जी सर, आप चूँकि जो भी बिजनेसमैन है आज के वक्त में, वो कहीं ना कहीं पहली पीढ़ी का बिजनेसमैन है और बहुत कम आज भी कुछ लोगों के सामने आने के बाद भी बहुत गिने चुने बिजनेसमैन हैं जिन्होंने सफलता की इबारत लिखी है। आपका सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और यहाँ तक की जर्नी कैसी रही?
ओके अशोक जी, एक्चुअली हम लोगों का गांव पास में ही है, जो यहाँ से फाइव किलोमीटर दूर है मेरा गांव। और जैसे हम लोग हम लोग एक्चुअली तीन भाई एक सिस्टर है हमारी, तो मैं सबसे छोटा हूँ। तो एक्चुअली क्या है, जैसे भाई की नौकरी लग गई, भाइयों की, लोग पिताजी जो थे मेरे मजदूर थे, तो एक्चुअली जैसे हम लोग देखते थे यार नौकरी में और बिजनेस करने में फ़र्क क्या है। तो हम जब पढ़ते थे तो हमने उसी समय देखा, जैसे हम लोग निकलते थे रास्ते में चलते थे, यार इसकी ये फैक्ट्री है, उसकी ये फैक्ट्री है, और उस समय सुनते थे कि यार टाटा एक बहुत बड़ी कंपनी है, या अगर हम बड़ी टाटा कंपनी बहुत बड़ी है, बजाज बहुत बड़ी कंपनी है, जिनकी प्रेस ट्रांसफार्मर एक इंडूल कंपनी हुआ करती थी, तो ये बड़ी बड़ी कंपनी बी एच एल, इनके जो हम इंस्ट्रूमेंट को देखते थे यार क्यों ना हम इसको बना सकते हैं। हमने जब हम एजुकेशन कर रहे थे तो उसी समय सोचा कि यार हम कभी ना कभी ऐसा ज़रूर बनाएंगे। तो जैसे मैंने हाई स्कूल किया, हाई स्कूल करने के बाद फिर मैंने डिप्लोमा किया, डिप्लोमा करने के बाद फिर हमने इंटर किया, इंटर करने के बाद फिर बीए किया। उसी बीच में हम लोग, लेकिन बीच बीच में हम लोग जो है एक्चुअली मैन्युफैक्चरिंग की तरफ हम जाते रहे। और मैं जो जैसे बी एच एल है, मैं अप्रेंटिस किया मैंने, इसके अलावा इंडूल कंपनी कलकत्ता मैंने उसमें अप्रेंटिस किया मैंने। हम एक बार कलकत्ता उसमें चेन्नई भी एक ट्रेनिंग में गए थे हम लोग, जो मेरा एक महीने का था। हमने सबको देखने के बाद तब हमने कहा, जैसे मेरे पास आज भी अशोक जी मेरे पास छः अपॉइंटमेंट लेटर रखे हैं अलग अलग विभाग के, जैसे रेलवे का है, मेरा एक्चुअली फर्स्ट अपॉइंटमेंट जो हुआ था असिस्टेंट ड्राइवर रेलवे के लिए हुआ था।
ओके ओके, मतलब आप नौकरी के लिए सेलेक्ट हुए थे और आपने छोड़ दिया, गए नहीं हैं?
या जी, एक आर एस विभाग होता है, मैं उसमें जूनियर इंजीनियर के लिए मेरा हुआ था। एक मेरा ट्वेल्व डिवीज़न में भी मेरा एक जेई के लिए मेरा सिलेक्शन हो गया था। लेकिन बस यही थी अंदर में पीड़ा, यही थी यार देखो ऐसा है, अगर हम नौकरी करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा और मैं बिजनेस करूंगा तो मुझे उससे क्या मिलेगा। तो हमने सोचा क्यों ना एक बिजनेस, मतलब हम बिजनेस किया जाए। तो पहले हम धीरे धीरे छोटा छोटा काम करते रहे, हम कुछ का रिपेयर करते रहे, उसके बाद धीरे धीरे फिर हमने जा कर के मैं सिकंदराबाद इंडस्ट्रिया में आपके आशीर्वाद से, बाबा साहब के आशीर्वाद से हम लोगों ने एक चार हज़ार मीटर का एक प्लॉट लिया। उसमें हम लोगों ने एक प्लांट लगाया और उस प्लांट में लगाने से हमको ये मिला कि उस प्लांट का इनॉग्रेशन भी जो किया था, और उस समय additional secretary power government of India Devendra Chaudhary साहब ने किया था, और बड़ा अच्छा लगा, और भी ऑफिसर्स आए थे उसमें।
उसको धीरे धीरे हम लोग चलते रहे। मेरा ये सफ़र ये रहा कि मैं पिछले पंद्रह साल से मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हूँ। पंद्रह साल से आज तक मेरा कोई भी इंस्ट्रूमेंट, चाहे तो ट्रांसफार्मर्स हैं, चाहे मेरा आइसोलेटर्स है, चाहे मेरा डिओफ्यूजर है, आज तक मेरा कोई भी वापस नहीं आया। जिसके क्योंकि एक हमारा, क्योंकि हम लोग एमएसएमई सेक्टर में आते हैं, उस एमएसएमई सेक्टर में जैसे 2017 में मैंने अप्लाई किया था एक अवार्ड के लिए। द अवार्ड के लिए जब मैंने अप्लाई किया तो उसमें हम लोगों की, की सारी रीडिंग होती हैं, तो बाबा साहब के आशीर्वाद से और हम सबके मेहनत से मैंने उसको अप्लाई किया। तपाक की बात ये रही कि 2017 में Marshal enterprise proprietor R K Singh India top किया, क्योंकि हम छप्पन लोग थे उसमें से। तो छप्पन लोगों में मैं सबसे सबसे जो नंबर थे वो मेरे थे, और वो अवार्ड तीन मंत्री हुआ करते थे उस समय एमएसएमई के, और secretary government of India MSME, chairman, ये सब लोग आए थे, तब वो मुझे मिला। उसमें हमको धनराशि भी मिली थी, तो धनराशि तो हमने उसको माननीय प्रधानमंत्री राजकोष में जमा करा दिया था और सर्टिफिकेट हम लेकर उसको लेकर आ गए थे।
मतलब सर, आप पहली पीढ़ी के हैं, कोई बिजनेस आसपास भी देखा नहीं होगा आपने।
हाँ, फर्स्ट नो ना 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 नहीं नहीं नहीं
कितना मुश्किल था ये करना, और वो भी नौकरी मिली हुई नौकरी छोड़ के।
देखिए, मुश्किल अशोक जी कोई चीज़ ऐसी नहीं है, अगर प्रयास और हौसला बुलंद हो, हौसला बुलंद हो आप सब कुछ पैदा कर सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें, जैसे एक मैंने बिजली घर बनाया था आपका उसमें लखनऊ में, जो लखनऊ में नई एनेक्सी जो बनी है उसका बिजली घर आपने बनाया है, और बिजली घर जो है वह है एस्कोडा टाइप, मतलब इंडिया का फर्स्ट बिजली घर एस्कोडा टाइप का वो भी आपने बनाया जो एनेक्सी के लिए बनाया गया था, और उसको माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसको देखा, बड़े खुश हुए। उसके बाद एक उन्होंने माननीय मुख्यमंत्री जी ने और गवर्नर साहब ने प्रसिद्धि पत्र भी दिया उस बिजली घर को देखकर, क्योंकि एक बिजली घर बनाने के लिए थर्टी बाई इलेवन के वी का जो सब स्टेशन जो बनता है उसका जो एरिया चाहिए वो कम से कम ढाई हज़ार से तीन हज़ार स्क्वायर मीटर चाहिए, और जो मैंने बिजली घर जो बनाया वो मात्र केवल तीन सौ मीटर में बना करके गवर्नमेंट को हमने हैंडओवर कर दिया, जो कि उसको भी आज पाँच साल हो गए, आज तक कोई भी कंप्लेंट नहीं, कुछ नहीं, और फर्स्ट क्लास चल रहा है। उसका भी एक हमको एक परिस्थिति माननीय मुख्यमंत्री और गवर्नर साहब ने दिया था मुझको उस कंपनी के लिए, हमारे के लिए।
इस पूरे रास्ते में जो आपका सफ़र रहा, कितने साल, कब आपने शुरू किया था बिजनेस और अभी कितने साल हो गए, और इस पूरे सफ़र में आपको क्या परेशानियां आई?
इस व्यापार करते मेरे को अट्ठारह साल हो गया है, और 18 साल में देखिए हमको जहाँ तक मार्केटिंग की बात करें या टेंडरिंग की बात करें, क्योंकि सारा टेंडरिंग का वर्क है, हम लोग कहते काम पैसे में, कम चीज़ों में बेटर चीज़ बनाते हैं। और 18 साल के सफ़र में ये रहा कि मुझे कभी भी बिजनेस में किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं हुई। दिक्कत इसलिए नहीं हुई कि मैं हर चीज़ को एक ब्रांडेड लेकर चला। मेरा जो मार्शल जो ब्रांड है वो मार्शल की तरह रहे। जब मार्शल की तरह रहेगा तो एक ब्रांड हो गया, तो उसको हमने कभी भी उसको क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ नहीं किया। इसलिए हम लोग बेटर, मेरे को किसी भी, भी किसी भी तरह का हमेशा ऑफिसर्स ने मुझे हमेशा सम्मान मिला हर जगह, चाहे क्वालिटी में भी हो चाहे वर्किंग में हो। मतलब जैसे एक होता है शेड्यूल के भाई आप कब तक सप्लाई करेंगे, हमने हमेशा बिफोर सप्लाई किया। बिफोर सप्लाई करने से भी एक फ़ायदा होता है। जैसे अगर हम बात टेंडरिंग की बात करें, टेंडरिंग में टाटा भी टेंडर भरती है, बीएचएल भी टेंडर भरती है, और आपका पावर ग्रिड भी टेंडर भरती है, और अडानी जी भी टेंडर भरते हैं, और रिलायंस भी टेंडर अप्लाई करती है, वहाँ मार्शल भी टेंडर अप्लाई करती है, वहाँ एल एन टी भी टेंडर भरती है, वहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियाँ करती हैं। आपके आशीर्वाद से 2016 में जो टेंडर मुझको 3 मिले थे, उस टेंडर में क्या था, एक टेंडर बुलंदशहर का था जो 115 करोड़ का था, एक सहारनपुर टेंडर था जो 112 करोड़ का था, एक टेंडर हमारा कानपुर देहात का जो 38 करोड़ रुपए का था। लेकिन जो बुलंदशहर और सहारनपुर हमारी दो कंपनियां हैं जिसके साथ मैं जेवी में किया, वो मेरा सिंगल में गया। लेकिन मेरा जो चैलेंजिंग जो किया, मेरा कंपटीशन जो था वो एल एन टी और टाटा कंपनी से था, और मैं वहाँ पर तीनों जो टेंडर थे मेरे लोएस्ट आए और मेरे वो तीनों के तीनों टेंडर मेरे कंप्लीट हो गए।
ये बहुत बड़ी उपलब्धि है।
जी
हाँ सर, आपने टेंडर की बात की, काम की बात की, बार बार आप बाबा साहब का नाम ले रहे हैं। कई लोगों की भ्रांति होती है कि आप बिजनेसमैन हैं और आप अपनी जातीय पहचान के साथ हैं, अपनी अस्मिता के साथ हैं समाज के सामने, तो फिर आप बिजनेस नहीं कर सकते हैं, आपको लोग सपोर्ट नहीं करेंगे, आपसे लोग सामान नहीं खरीदेंगे। ये कितनी सच्चाई है? क्या आप जो काम कर रहे हैं, लोग आपसे वाकिफ़ हैं कि आर के सिंह कौन है, उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि क्या है?
अशोक जी देखिए, अगर कोई ये कहे कि हमारी बिरादरी या जाति पता लगने से हमारा काम नहीं होगा, दिस आर रॉन्ग, ये बिल्कुल गलत है। आप बढ़िया क्वालिटी बनाइए, आप मार्केट में जाइए, टेंडर में कहाँ लिखा है कि सरू कास्ट का टेंडर नहीं भर सकता।
जाति क्या है?
टेंडर में जो टेंडरिंग हमारी जो टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं, जो उनकी फॉलो होती है, सारे हम करते हैं, लेकिन उसमें कहीं भी ये नहीं लिखा है टेंडर में कि अनुसूचित जाति जनजाति का आदमी टेंडर नहीं भरेगा। जैसा ओपन ओपन मार्केट है, तो उसमें किस बात की बिरादरी की उसकी बात की नहीं पूछने में नहीं जाए, क्यों पूछेगा वो?
कोई पूछने भी नहीं जाता आप।
आपने एक अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छी चीज़ दे रहे हैं भाई। देखिए गवर्नमेंट फिर वो आती है, टेंडरिंग है, ओपन टेंडर है, उसमें कोई भी अप्लाई करता है, उसमें किसी भी तरह की जाति बिरादरी का कोई नहीं है, ऐसा कोई भ्रम नहीं है। लेकिन हम कुछ को वही चीज़ें, मान लिया कोई आदमी है, किसी को कोई काम नहीं मिला, सपोज किसी भी हो सकता है, वो नौकरी वाला हो सकता है। ऑफिसर्स भी जहाँ बिरादरी की बात करें, बहुत अधिकारी जो हमारी बिरादरी छिपा लेते हैं, लेकिन पता उनकी बिरादरी कब खुली? जब डिमोशन हुआ, तब बाबा साहब ढूंढते घूम रहे हैं कि सब बाबा साहब की किताब निकाल लो, संविधान निकाल लो। अरे भाई, तुम इसी चीज़ को अगर जब नौकरी लगी थी उसी समय इसको पढ़ के नहीं उसको फॉलो करते तो आज आपको ये दिन देखने को नहीं मिलता। ये दिन भी आपने खुद निभाए क्योंकि आपने बाबा साहब को पढ़ा ही नहीं।
और आपकी लड़ाई में समाज भी साथ होता कहीं ना कहीं।
यस यस, समाज साथ में रहते हैं हम लोग सब जो है। तो आप क्योंकि जब बाबा साहब को पढ़ेंगे तो सब कुछ मिलेगा। अब लोग क्या है, बाबा साहब कब याद करते हैं? आप जाइए बहुत से लोगों के घर में आपको आपको एक फ़ोटो नहीं मिलेगी बाबा साहब की, गौतम बुद्धा की फ़ोटो नहीं मिलेगी। लेकिन आप हमारे घर आएँ, आप देखिएगा नीचे से लोगों ऊपर सब तक बाबा साहब और गौतम बुद्धा ही मिलेंगे। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने सारा काम छोड़ दिया, सारी चीज़ें, लेकिन मेरा एक चैलेंज ये है, आप अपना ब्रेन शार्प रखिएगा और ईमानदारी से काम करिए। इस दुनिया में जहाँ अनुसूचित जाति की बात करें, पूरे दुनिया में अनुसूचित जाति से ईमानदार आदमी आपको कहीं नहीं मिलेगा, चाहे वो अधिकारी हो, चाहे हम दुकान की बात करें, चाहे मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, चाहे प्लांट की बात करें, क्योंकि हमको कहीं ना कहीं डर रहता है कल ऐसा ना हो अगर हम कहीं फंस गए तो हमको कोई बचाने वाला नहीं है। इसलिए पहले से ही हम लोग अपनी प्लानिंग रखते हैं कि हमसे कोई गलती ना हो, और गलती हम करते नहीं है। जैसे मुझसे किसी ने कहा एक बार कि सिंह साहब आपके यहाँ फ्लूइड मिलेगा, I am sorry, मैं कभी गलती नहीं की। जब मैं गलती नहीं तो मैं फ्लूइड क्यों रखूं? गलती जो करता है फ्लूइड वो रखता है। जब मैंने कभी गलती नहीं तो मैं क्यों छिपूंगा कहीं पर? मुझे नहीं छिपना। अच्छा काम करिए, अच्छा चलते हैं और अच्छा लगता है हम लोगों सभी को। और जहाँ व्यापार की बात करें फिर भी हम कह रहे हैं, जैसे <clears throat> एक हमारा संस्था है developing Indian chamber of commerce and industry, DICCI north. हम लोगों सबसे, जैसे हम माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की बात करें, हम माननीय मुख्यमंत्री उत्तराखंड की बात करें, हम कहीं की बात करें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात करें, हम कहते हैं सब विकास की बात। हम पॉलिसियों पे बात करते हैं। हमारा राजनीति से किसी भी तरह का कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि राजनीति जो हमारे लोग हैं, राजनीति वाले राजनीति करें, नौकरी वाले नौकरी करें, हमें व्यापार करना, हम व्यापारी हैं, हमारी जाति व्यापारी है, हम व्यापार हैं। तो इसलिए हम गवर्नमेंट से जो चर्चा करते हैं, हम करते हैं व्यापार पे, हम पॉलिसी पे। एक अच्छी पॉलिसी बने, लोगों को फ़ायदा मिले, और फ़ायदा केवल वो एससी को नहीं मिलेगा, उस पूरे देश के हर लोगों को मिलेगा। उसी में हमारी भलाई है, उसी में देश का तरक्की होती है।
जी हाँ भाई साहब, मैं देख रहा हूँ सर कि तमाम अवार्ड मिले हुए हैं आपको, आपको राष्ट्रीय पुरस्कार भी 2015 का मिला हुआ है और इसके अलावा भी तमाम तरह के अवार्ड मिले हुए हैं। ये एक क्या उपलब्धियाँ रहीं आपके जो 18 साल का करियर रहा बिजनेस में? राष्ट्रीय अवार्ड पाना एक बड़ी बात होती है, और क्या-क्या उपलब्धियाँ रहीं आपकी?
देखिए, जहां आप राष्ट्रीय पर, राष्ट्रीय पुरस्कार की बात करेंगे, ये कंपनी की जो प्रोफाइल है वो बोलती है।
जो आज की डेट में जो टेंडर की बात करें, हम किसी की बात करें, जो टाटा के पास सर्टिफिकेट है वो सारे कंपनी आपके पास ही सर्टिफिकेट हैं, जो बीएचएल के पास सर्टिफिकेट है वो सारे आपके पास हैं। जैसे हमारा जैसे ईएसआई है, पीएफ है, सर्विस टैक्स है, जीएसटी है, आपका टैक्सेस हैं, इनकम टैक्स है, जितने भी इस देश के टैक्स हैं हर टैक्स को हम लोग जमा करते हैं। एक तो ये चीज़ हो गया। दूसरा, आपकी जो प्लांट है क्या इन्वायरमेंट से मुक्त है, पॉल्यूशन मुक्त है? हमारा जो प्लांट है उसमें बाकायदे आपको ग्रीनरी मतलब 60 पर जैसे 4000 मीटर है उसका 40% तो ग्रीनरी है, और उसके जो ग्रीनरी है तो वहाँ पर चाय का, हमारा खाने का, हर चीज़ मतलब उसके अंदर है। उसी में क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइन है, उसी के तहत हमको जब सारी चीज़ हम फॉलो करते चले गए, जैसे टर्नओवर की बात हमारा हमेशा अप रही, हम लोग डाउन में नहीं गए। जैसे मान लिया पिछले साल मेरा सेवेंटी फाइव करोड़ था, उससे लास्ट जो अब गया उसमें हमारा सिक्सटी नाइन करोड़ रह गया। और हाँ, लेकिन अब उम्मीद रखते हैं जो अब हम रिटर्न भरी जाएगी, उम्मीद रखते हैं अशोक जी हंड्रेड करोड़ प्लस जाएगी आपका।
हम्म, वो तो कोविड पेंडेमिक। अरे बहुत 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 बधाई सर। आप लोग तमाम अधिकारियों से मिलते हैं, आप मैं देख रहा हूँ कि तमाम तस्वीरें हैं तमाम मुख्यमंत्रियों के साथ आपके इस कमरे में। क्या एक रवैया रहता है जब आप लोग उनसे बातें करते हैं? क्योंकि ये एक व्यापार ऐसी चीज़ है कि तमाम योजनाएं हैं सरकारी, तो तमाम अधिकारियों से, तमाम आ, जो मंत्रियों से, मुख्यमंत्रियों से मिलना पड़ता है, तो उनका क्या एक रवैया रहता है आ, काम को लेके, या फिर जब पहचान सामने आती है कि मैं ये हूँ और ये कर रहा हूँ?
जी जी। जहाँ माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की बात करें, व्यापार के इस देश का मुखिया चाहे तो प्रधानमंत्री हो, चाहे उत्तर प्रदेश, चाहे स्टेट का मुख्यमंत्री हो, किसी भी स्टेट का होता है, हर ये मुखिया ये चाहता कि हमारे यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा काम हो, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिले।
प्रदेश का।
उस रोजगार की कड़ी में जुड़ने के लिए हम लोग जब वार्ता करते हैं कि सर इस पॉलिसी के तहत ये पॉलिसी बनाई जा, इस पॉलिसी से जो लोगों को आज जो बेरोजगारी की है उनको रोजगार मिल सकता है, चाहे वो छोटा हो बड़ा हो। मतलब उससे क्या है कि सीएम, मतलब हम उत्तर प्रदेश की बात करें, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को हम लोगों से फ़ायदा ही होता है, नुकसान कभी नहीं होता। इसलिए गवर्नमेंट हमारे हमेशा साथ रहती है और हम गवर्नमेंट के साथ काम करते हैं, क्योंकि एक तो आदान प्रदान है।
जी।
अगर स्टेट के साथ मिलकर काम करेंगे तो अच्छा काम होगा, स्टेट के साथ काम मिलकर नहीं काम करेंगे तो काम नहीं होगा, क्योंकि काम तो उन्हीं के साथ करना है।
जी।
अगर हमने प्लांट लगाया, उसकी मैन्युफैक्चरिंग करें तो उसको सेल कहाँ करें? अगर हम ट्रांसफार्मर की बात करें इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को देंगे, अगर हम फर्नीचर बनाएं तो अगर विभाग को देंगे, हम पैनल बनाएंगे तो विभाग को देंगे। अगर हम कुछ और चीज़ बनाने लगे, जैसे पैनल है, पैनल हॉस्पिटल में भी लगते हैं, पैनल आपका बिजली घर में भी लगते हैं, पैनल घरों में भी लगते हैं, पैनल पीडब्ल्यू में लगते हैं पैनल, तो वो सारे गवर्नमेंट का आदान प्रदान है। तो उससे क्या है कि कहीं ना कहीं जब गवर्नमेंट के साथ हम आदान प्रदान करते हैं तो कहीं ना कहीं हर आदमी का उसको लाभ मिलता है उसका।
जी सर, आम तौर पे क्या होता है कि जो हमारे समाज के लोग हैं वो बिजनेस को लेके इसलिए भागते हैं उससे कि हमारे पास पूंजी नहीं है।
जी।
हम पूंजी कहाँ से लेके आए, हमें लोन नहीं मिलता, तमाम तरीके से। कितने मौके होते हैं, क्योंकि सरकारी योजनाएं भी तमाम होती हैं जिसमें इस वर्ग को कुछ ना कुछ पॉलिसीज़ में मिलता है फ़ायदा। कितने मौके हैं और बिजनेस करना क्या इतना मुश्किल है कि बिना पूंजी के नहीं हो सकता या फिर करोड़ों रुपए ही चाहिए?
ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, कोई भी काम करने के लिए करोड़ों की बात नहीं होती है, लाखों से शुरू होती है, हज़ारों से शुरू होती है। किसने कहा कि करोड़ों रुपए चाहिए? अरे भाई, आप आदमी एक बच्चा होता पैदा, पहले छोटा तो धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है। पहले एक चम्मच दूध पीता था, पीते पीते अब गिलास पा गया। इसी तरह से अगर जब बिजनेस की बात करें, हमको सबसे पहले एजुकेशन हमको करनी लेनी चाहिए। अगर जितने भी हमारे एजुकेशन जो लोग लिए हुए हैं उनको एक काम करना चाहिए। देखिए, डिप्लोमा करना, बीटेक करना, एमटेक करना एक अलग इशू है। इसे करने के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक विभाग है एनएसआईसी, उसके हमारे इंडिया में सेंटर को, क्योंकि मैंने तीन देखे हैं, जैसे कलकत्ता, जैसे हैदराबाद, जैसे दिल्ली में ओखला, यहाँ पे तीन सेंटर हैं जो कि जो कि वह डिप्लोमा करने के बाद वो छः छः महीने के, तीन तीन महीने के कोर्सेज कराते हैं। तो प्रैक्टिकली, चाहे तो वो सोलर का है, चाहे स्कोडा का है, और जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ सबके साथ में टाइप है। आप वहाँ पर जाके ट्रेनिंग करिएगा। जब ट्रेनिंग आप करेंगे तो मान लीजिए आपने एस्कोडा पे काम किया, एस्कोडा पे टाइम काम करने के बाद आप किसी कंपनी में जॉब करिएगा। जब जॉब करेंगे तो कहीं ना कहीं आप पैसा तो मिलेगा ना। जब पैसा धीरे धीरे आपके पास लाखों रुपया इकट्ठा हो जाए तो फिर धीरे से अपना धीरे धीरे आप अपना काम करिए। अगर मैं आर के सिंह बात करें तो ये थोड़ी आर के सिंह आजकल को मेरी हंड्रेड करोड़ प्लस हमारी टर्नओवर जा रही है, तो ये थोड़ी थी।
पहले दिन से थोड़ी।
पहले बार जब हमने शुरू काम किया तो हम कितने काम करते थे, पाँच पाँच हज़ार रुपये काम मिलते थे हमको, मतलब पाँच हज़ार के, दस हज़ार के, लाख रुपए के टेंडर मिलते थे हम लोगों को। आज हम सौ करोड़ के भी टेंडर अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन स्टार्टिंग तो हमारी हज़ारों से हुई ना, हमारे करोड़ से नहीं। तो जो आज भी नया आप जानना चाहता है, ऐसा कुछ नहीं है, आप धीरे धीरे सब चीज़ प्राप्त हो सकती है। ऐसा तो है नहीं भाई, मान लीजिए जिसके पास कुछ नहीं है कुछ दिन जॉब करे, जॉब करेगा तो पैसा इकट्ठा हुआ, इकट्ठा करने के बाद अपना कुछ प्लांट लगाए।
हम्म। हाँ, मतलब थोड़ा संघर्ष तो करना पड़ता है, मतलब एकदम सीधा सीधी सड़क तो है नहीं कि कोई आपको चांदी का चम्मच दे देगा।
या संघर्ष तो करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। नहीं नहीं।
और आप सर, आप तमाम, मैंने देखा है कि आप तमाम सामाजिक कार्यक्रमों में भी लगातार प्रमुखता से शामिल होते हैं, चाहे अम्बेडकर जयंती हो या फिर तमाम माँ को। पे बैक टू सोसाइटी एक बिजनेसमैन को आप क्या देखते हैं? तमाम लोगों की शिकायत भी, भी रहती है कि businessman pay back to the society नहीं करते, सिर्फ कमाते हैं। आपको क्या लगता है कि वो कितना ज़रूरी है और आप कितनी भागीदारी करते हैं?
देखिए, ये तो इस देश में और ख़ास तौर से हमारी कम्युनिटी में, हमारा कम्युनिटी का आदमी जैसे जैसे अप जाएगा ऐसे ऐसे उसका विरोध होना है। और जब आदमी नीचे जाता है उसका कोई विरोध नहीं होता, विरोध हमेशा उसका होता है जो कुछ करता है, और जो कुछ नहीं करेगा तो उसका किस बात का विरोध। रही सोसाइटी में, मान लीजिए जैसे हमारे यहाँ छात्रावास है, और हमारे एक ये बुद्ध विहार है, इसके अलावा लखनऊ में अम्बेडकर महासभा है, या आपका सारनाथ है, या इसका आपका हम कहेंगे पटना में गया। तो हम लोग थोड़ा थोड़ा मतलब डोनेशन हम लोग करते रहते हैं। इस डोनेशन करने का भी एक मकसद है। हम लोग नए नए लोगों को ले जाते हैं कि हम उनको दिखाते हैं कि आप देखिएगा, आपको कुछ देखने से मिलेगा। जब देखने से मिलेगा तो आदमी के, जब आदमी पैसा खर्च ही नहीं करेगा वो जीवन में पैसा नहीं कमा सकता, क्योंकि उसे पता है यार मुझे ज़रूरत नहीं है। जब पैसा खर्च करेगा तो फिर उसको लगता है कि यार पैसा आएगा कहाँ से, तो उसकी जो एनर्जी डबल वो करता है, लगाता है।
आएगा कहाँ
मुझे तेज़ी से काम करना है।
तेजी से काम करना शुरू करता है।
जैसे एक आदमी कोई स्कूटी, साइकिल या गाड़ी चलाता है स्लो स्लो, तो उसने पता आराम से चलना है, वो कुछ उसको पता नहीं, आराम से चलेगा। जब गाड़ी स्पीड से चलाएगा तो पता है उसको क्या होता है कि उसको बहुत दूर तक देखता है कि कोई चीज़ ना आ जाए, मुझे सेफ चलना है।
हम्म
सेफ कब चलेगा? फास्ट चलेगा। और जब स्लो चलता है तो उसको कोई ज़रूरत नहीं होती। जितना पैसा खर्च करोगे उतना ही आपको उससे ज़्यादा पैसा कमाने की आपका ब्रेन काम करेगा। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा सोसाइटी पे पैसा खर्च करना चाहिए, यानी कोई भी हो सकता है।
सर आखिरी सवाल, नौकरी के मौके बहुत कम है, लेकिन आज भी तमाम हमारे जो यूथ हैं, हमारे समाज के लोग हैं, वो उनका फोकस नौकरियों पे ही रहता है कि कैसे भी नौकरी मिल जाए, जीवन चलने लगे। लेकिन ये भी एक सच है कि अगर सारी नौकरियां जितने पद खाली हैं वो भी भर दिए जाएं तो भी तमाम लोग बेरोजगार रह जाते हैं। तो बिजनेस, आप उनको क्या सुझाव देंगे कि बिजनेस करना चाहिए, और अगर कोई बिजनेस के क्षेत्र में आना चाहता है तो उनको आप क्या सुझाव देंगे?
अशोक जी, इसका सबसे बढ़िया तरीका है, जो जैसी एजुकेशन पाए उस व्यक्ति को उसी एजुकेशन के तहत काम करना चाहिए। एक दुर्भाग्य है हमारे बहुत, जैसे बीएड जो प्राइमरी स्कूल जो होते हैं पांचवी क्लास के, उसको पढ़ाने के लिए क्या एजुकेशन होनी चाहिए? बीए। जब हमारा बच्चा एमएससी एलएलबी प्राइमरी स्कूल में जाकर टीचर बनना है, क्या आपको लगता है कि वो देश का भला करेगा? अरे भाई तुम साइंटिस्ट बनो, बड़े अच्छे काम करो, तो समझ में आती है। आपने तो जो मेरे सोसाइटी के लोग थे जिनको बेचारा कम पढ़ा लिखा था, मतलब ग्रेजुएशन की, बीएड कर ली, जो हमारा एक छोटे तबके को, हमारा हमारी कम्युनिटी को उसको एक लाभ मिलना चाहिए था, उसका लाभ छीन लिया बड़े उसने। जिस आदमी ने एमएससी करी है उसका आपको लगता है कि आपको उसको जो प्राइमरी स्कूल में टीचिंग करनी चाहिए? अरे उसको करना चाहिए, जेएनयू में जाना चाहिए, अरे उस्मानिया यूनिवर्सिटी में जाना चाहिए, प्रोफेसर बनना चाहिए, ये तो हमारे समझ में आती है। लेकिन तुम एक प्राइमरी स्कूल का एमएससी एलएलबी और करने के बाद आप किसी प्राइमरी स्कूल में, अरे सर मैंने तो अभी पता लगा लोग एमबीए करने के बाद बीएड कर रहे हैं और बीएड करने के बाद वो प्राइमरी स्कूल में टीचर हो रहे हैं। अरे भाई तुमने इतनी, भारत सरकार ने, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने आपके ऊपर इतना पैसा खर्च किया, एक इंस्टीट्यूट ने, कि एक आपको एक अच्छा बिजनेसमैन, एक अच्छा राइटर, एक अच्छा मतलब करने के लिए क्या आपको एक केवल प्राइमरी स्कूल के लिए भेजने की क्या आपको पैसा खर्च किया? This is wrong, ये तो बहुत गलत दुर्भाग्य है।
और गार्जियन भी जो माँ बाप भी जो पैसे खर्च करते हैं।
और उनके गार्जियन अब पैसे जो खर्च करें, माँ बाप ने पैसा खर्च किया था भाई एक अच्छा मेरा बच्चा जो है अच्छी जॉब में जाए वो अच्छा लगता है। लेकिन मुझे तो थोड़ा M take Ashok ji M take करके बच्चे बीएड कर रहे हैं और उसके बाद प्राइवेट स्कूल की तरफ दौड़ रहे हैं। भाई ये कौन सा बाबा साहब ने तो नहीं कहा, बाबा साहब ने तो कहा अच्छा पढ़िए अच्छा करिए। अब मान लिया कल को अगर मैं आप बर में आप कल को हम सोचें यार अब तो ये बड़ा है तो बना रहे हैं ट्रांसफार्मर कुछ चीज़ बना रहे हैं, अब जाके हम कोई छोटा मोटा पुर्जा बनाने लगे, दिस रॉन्ग. अगर सोचना है तो आप सोचिएगा, डाउन नहीं, हमेशा सोच अप रखनी चाहिए और अप करने सोचने वाला ही आदमी आगे निकलता है।
Thank you so much sir. आ, सही बात है कि बड़ा सोचने वाला आदमी ही आगे बढ़ता है और आर के सिंह जी थे जीरो से शुरू होके इस शिखर पे पहुंचे हैं और आज ये दावा कर रहे हैं कि अगले साल इनका टर्नओवर सौ करोड़ से ज़्यादा होगा और अपनी पहचान के साथ, बाबा साहब के नाम के साथ लगातार डटे हुए मैदान में। और सीधी सी बात है, किसी ने आपको नहीं रोका कि आप बिजनेस मत करिए, आप टेंडर मत भरिए। काबिलियत आप में होनी चाहिए, आप पे मादा होना चाहिए कि आप संघर्ष करें। बचने के बहाने बहुत हैं, शिकायतें बहुत हैं, लेकिन अगर आपने ठान लिया कि आपको कुछ करना है तो आप भी एक दिन आर के सिंह जी की तरह और जो तमाम बिजनेसमैन हैं जिन्होंने अपना मकाम बनाया है, ज़रूर सफल हो सकते हैं। तो यू खास तौर पे युवाओं से मैं कहना चाहूँगा कि वो आगे बढ़ें, प्रेरणा लें और आर के सिंह जैसे लोग और तमाम लोग उनके सामने हैं सफल व्यक्तित्व के रूप में, उनसे सीख के आगे बढ़ना चाहिए। कैमरामैन वीरेंद्र के साथ मैं अशोक दास, Dalit Dastak.